अभी है ना, हम अभी मंदिर में दर्शन कर रहे थे तो मुझे महाराज जी मिले और अभी ये पीडब्ल्यूडी के आ, आ, सरकारी ऑफिस में कर्मचारी हैं सर। और अधिकारी सर आपका पोस्ट सर आप आप
हैं मैं वर्क एजेंट हूँ पीडब्ल्यू में।
वर्क एजेंट है और ये भी सर पीडब्ल्यूडी से ही है।
चौकीदार हैं।
तो अभी मैं इधर आया हुआ था, महाराज जी मुझे मंदिर में मिले। मेन महाराज जी से मिलाने का मकसद ये था, महाराज जी चार धाम की यात्रा पे पैदल यात्रा पे है, तो मेरी जागरूकता हुई कि मैंने कहा पैदल धाम की यात्रा, तो मैं मानता हूँ उत्तराखंड में हम चार धाम की यात्रा हरिद्वार से भी शुरू करें तो कम से कम कम से कम पंद्रह सौ सोलह सौ किलोमीटर की है। तो इस चीज़ में जानने की आपको भी उत्सुकता होगी पैदल यात्रा में क्या दिक्कतें आती है, कैसे एक साधक पैदल यात्रा करता है और कैसे प्रेरणा आती है कि हमें यात्रा करनी है। तो आपको पता है मैं इस वक्त चौरंगीनाथ जगह पे हूँ जो गुरु सिद्धपीठ चौरंगीनाथ जी के नाम से है। यहाँ उन्होंने तपस्या करी थी। मेरे पीछे आप मंदिर भी हम खड़े हैं, मंदिर भी है, दर्शन दर्शन कर रहे हैं दर्शनार्थी। मैं महाराज जी से पूछूंगा, महाराज जी आपका परिचय मुझे दीजिए।
मेरा नाम पृथ्वीपुत्र पाटिल है और मैं महाराष्ट्र से नासिक जिले से हूँ और मैं नाइन्टी नाइन से
जी। जी जी जी। जी जी।
ध्यान की साधना में हूँ।
नाइन्टी नाइन से तकरीबन आज चौबीस साल हो गए।
नहीं, जब मैं हाँ, साढ़े तेईस साल।
हाँ जी।
और तब मैं विपश्यना से मैंने ध्यान साधना शुरू की थी और धीरे धीरे करते करते गुरु करके ध्यान करते करते आगे बढ़ रहे थे।
जी। जी।
और फिर दत्त संप्रदाय हमारे महाराष्ट्र में बहुत प्रभावशाली कार्य कर रहा है दत्त संप्रदाय।
जी। जी जी जी।
तो दत्त संप्रदाय में नर्मदा किनारे नर्मदा की परिक्रमा होती है।
जी, नर्मदा परिक्रमा होती
और हमारे महाराष्ट्र में संत ज्ञानेश्वर जी, संत निवृत्तिनाथ महाराज, संत एकनाथ महाराज, संत नामदेव महाराज, मुक्ताबाई, सोपानदेव, संत तुकाराम जी, तो ये सारे जो संत है पंढरपुर के लिए पैदल यात्रा करते हैं, जिसको वारी बोलते हैं हम लोग, वारी बोलते हैं, वारी लोकल वारी बोलते हैं, जिसमें सब घर छोड़ के आम, सब संतों के साथ में भजन गाते गाते विट्ठल मंदिर पंढरपुर जाना।
जी। जी। अच्छा। जी जी। लोकल भाषा में जी। हाँ।
तो वो यात्रा हमें पंढरपुर ये एक देवस्थान है, भगवान विट्ठल पांडुरंग कृष्ण भगवान का वो मंदिर है जो कमर पे हाथ लेके उनका मंदिर है पंढरपुर।
पंढरपुर एक शहर का नाम, देव स्थान कृष्ण भगवान। जी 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 जी।
वो उसे कर्नाटक, एमपी, गुजरात, महाराष्ट्र और तेलंगाना, तो यहाँ से सारे भाविक आते हैं।
गुजरात, जी जी जी।
यानी आषाढ़ी एकादशी और कार्तिक एकादशी में पचास लाख लोग इकट्ठा होते हैं।
जी जी। जी जी जी।
जैसे उड़ीसा में रथ यात्रा होती है, महाराष्ट्र में ये वारकरी संप्रदाय की यात्रा होती यात्रा होती
जी जी जी। वो यात्रा होती है, तो आप उसको ज्वाइन करते हैं और उन्हीं को मानते हैं आप।
हाँ, मानते हैं। और दत्त संप्रदाय जो है नर्मदा परिक्रमा सिखाते हैं, यानी पांच घर भिक्षा मांगना और वो इकट्ठा करके खाना, या किसी आश्रम में रहना, आश्रम के भंडारे का खाना, ऐसा ये आ, होता है।
जी जी। जी। जी जी। जी जी।
और समझो कोई देता है वो लेना है तुमको, यानी मांग कर खाना, जो अहंकार गल जाए आपका, अहंकार झुकाने के लिए गुरु ये आपको ये आ, यात्रा देते हैं।
लेना जी जी जी। जी। यात्रा देते हैं।
तो हम जॉब करते हैं और इंजीनियर है, और ये यात्रा करने का तेरह साल से हमने मांगा था कि गुरुदेव हमें यात्रा करनी है, तो वर्क फ्रॉम होम होने की वजह से हमने छुट्टी निकाल ली और फिर ये यात्रा पे हम निकले।
जी। अच्छा। जी जी। तो मतलब आप जॉब भी करते हैं इंजीनियरिंग, तो मतलब आप इसको जॉब भी करते हैं और अपनी साधना में भी रहते हैं।
हाँ, जॉब करते हैं, साधना भी, भी रहते हैं, हर रोज ध्यान करते हैं, मेडिटेशन करते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो आप ये पैदल यात्रा पे भी निकले हुए हैं, तो फिर कितना समय लगेगा आपको पैदल यात्रा?
हाँ, अभी ये हरिद्वार से हरिद्वार तक हमने गूगल पे ऐसा सर्च किया तो one thousand three hundred thirty three किलोमीटर का ये एरिया है, लेकिन उससे ज़्यादा बढ़िया है, आ, बड़ा हुआ है, यानी पंद्रह सौ सोलह सौ किलोमीटर, क्योंकि बहुत सारी जगह रास्ते अलग अलग हो जाते हैं।
जी। जी जी जी। साढ़े तेरह हाँ। हाँ, पंद्रह सौ सोलह सौ किलोमीटर का रहता है। हमने गाड़ी से काउंट भी करा हुआ है पहले, सोलह सौ किलोमीटर है करीब पूरा।
हाँ हाँ हाँ। और ये पैदल घूमते घूमते आ, हमने पहले तो शूज़ लिए थे कि शूज़ पे चलेंगे, और ये हमारे जो पहले कपड़े थे वो वही हरिद्वार में हमने छोड़ दिए नदी में, और ये कपड़े पहनने की आज्ञा थी क्योंकि हमें भिक्षा मांगनी थी पांच घर पे, और किसी के घर में रुकना नहीं है।
जी जी। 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 जी जी जी।
आश्रम में रुक सकते हैं, मंदिर में रुक सकते हैं, ऐसे ही हम इनके गांव के मंदिर में ही रुके थे।
जी जी। जी जी।
और खाना जो भी हमें दे या मांग के जो जो भी घर मिले वहाँ पे ले सकते हैं, और आश्रम में मांगने की जरूरत नहीं, उनका जो भी बना है जो खा सकते हैं।
हाँ। जी जी जी। वो खा सकते,
उनका सुबह का शाम को शाम को मिलेगा तो भी वो खाना है, खाना है, और वैसे पैदल चलते रहना है।
खाना है, खाना है, खाना है।
तो पहले जूते में से पैर को तकलीफ होने लगी, सारे नाखून खराब हो गए हमारे क्योंकि चलते चलते।
चलते रहना। जी जी। जी जी जी।
और फिर उनको फिर हमें बताया यहाँ के जो नागरिक, एक एक अनुभव मुझे आया, वो बताना मैं ज़्यादा समझता हूँ कि मैं महाराष्ट्र के मेरे लोग भी देखता हूँ, गुजरात के लोग देखे, एमपी के लोग देखे, मैंने हरियाणा के लोग देखे, राजस्थान के लोग देखे, लेकिन देवभूमि के लोग मुझे बहुत ही सच्चे लगे।
जी जी जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। सच्चे लगे।
हाँ, सच्चे लगे। देखो, भाव वाले लोग गुजरात में हैं, खाना खिलाने वाले लोग गुजरात में हैं, महाराष्ट्रियन लोग तो कष्ट करने वाले लोग हैं, भक्ति भाव वाले हैं, लेकिन सच्चे जो लोग हैं, यहाँ एक चीज पड़ी भी रह जाए, एक मोबाइल भी रह जाए ना, उसको कोई हाथ नहीं लगाएगा, या कोई गुम नहीं चीज होगी, कोई चोरी चपाटी नहीं करेगा या यहाँ पे, और गलत नहीं बताएगा।
जी जी। जी। जी जी। अच्छा। गलत नहीं बचा।
सिर्फ एक बात झूठी बोलेगा, पास में है महाराज जी जाओ, वो किलोमीटर ज्यादा नहीं बताता कि इसकी यात्रा हो जाए, आ गया आ गया पास में है, ऐसा बोलते हैं।
हाँ मतलब आ गया, थोड़ा सा है। हाँ हाँ
ये तो
बोलते महाराज जी तब महाराज को ठिकाना लगे।
यात्रा यात्रा हो जाए।
यार।
ये मुझे बहुत अच्छा लगा। और यहाँ के लोग, लोगों का हृदय मुझे बहुत, ये परमात्मा ने इनको हिमालय में इसीलिए जन्म दिया है कि ये सच्चे दिल के लोग हैं।
जी। जी जी जी।
तो इसीलिए मैं ये बोलूँगा, पूरे भारतवर्ष को मैं आमंत्रित करूँगा कि आप उत्तराखंड जरूर आइए, चार धाम की यात्रा जरूर कीजिए और पैदल कीजिए, यहाँ यहाँ के लोगों से मिलिए, आदमियों से मिले, औरतों से मिले, छोटे बच्चों से मिले, आपको बहुत सुकून आएगा। बहुत अच्छे लोग हैं ये, ये तो ऋषि मुनि है ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि ये पैदल चलने वाले हर यात्री को ये खाना खिलाते हैं, अच्छे से रखते हैं, उसकी सेवा करते हैं, पहनने को कपड़े नहीं है तो वो देते हैं, ग्लोव्स देते हैं।
हाँ बिल्कुल।
ये, ये चप्पल हम, हमको दूसरे, दूसरे आदमी ने लेकर दी है।
अच्छा।
महाराज जी शूज पे मत चलिए, ये आपके सच में उंगलियां खराब हो गई, तो हमने ये, ये जो चप्पल है चाहे तो आप दिखा सकते हैं, तो ये, ये सैंडल भी हमें दूसरे ने लेकर दी है, तो ये इसलिए कि भाई पैर खराब ना हो आपको चलना।
नहीं, हाँ हाँ सही सही बात है।
हाँ जख्म हो गए पैरों को, आदत नहीं होती अपने को।
बिल्कुल बिल्कुल।
और
तो महाराज जी आपने अभी जो करे यमुनोत्री धाम गंगोत्री धाम कर लिया, तो महाराज जी यहाँ तक आने में आपको कितना समय लग गया और कब यात्रा आपने आरंभ की थी?
किया हाँ। हम्म। आ, यात्रा आ, हमने आ, अप्रैल में आरंभ की थी और आ, यात्रा करते करते हम जब हरिद्वार आए तो हरिद्वार से हमें
अच्छा। तो आपने अप्रैल में यात्रा कहाँ से, महाराष्ट्र से चालू करी पैदल?
महाराष्ट्र से चालू करी, नासिक से, नासिक से, हाँ।
कि किस कहाँ शहर से आप? नासिक से पैदल आए आप?
और फिर यहाँ, यहाँ जब जैसे हरिद्वार पहुँचे तो और दो चार ग्रुप इकट्ठा हो गए और मिले कि साथ में चले, लेकिन बहुत ज़्यादा लोग होते तो लोगों को परेशानी आती है हैंडल करने में। ये देखा हमने कि ज़्यादा ज़्यादा लोग हैं तो रुकने का और इसके लिए, क्योंकि एक दो दो चार आदमी है, चार आदमी पांच आदमी तो आराम से हो जाता है, कोई भी आराम से होता है।
जी जी। एक साथ साधु नहीं मिला। हाँ तो तो महाराज जी वो दूसरे संप्रदाय से थे या कर?
हाँ दूसरे अलग अलग, कोई बम्बई से थे, कोई और, और दूसरी जगह से थे, गुजरात के थे, कोई छत्तीसगढ़ के थे, और कोई अकेले अकेले भी साधु महाराज उड़िया के जो थे, अकेले अकेले साधु महाराज भी चल रहे थे।
जी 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 जी। जी।
हमने इस यात्रा में यमुनोत्री में पचास साठ साधुओं को मिले हम, आ, जो जो गुफा में या किसी जगह पे रहते, अलग जगह पे, यात्रा के लाइन में नहीं, यात्रा की लाइन छोड़ के ऐसी जगह पे रहते हैं, गुफाओं में रहते हैं उनका, हाँ बाबा लोग उनको मिले।
जी। अच्छा। अच्छा। जी जी जी।
और गंगोत्री में हम वहाँ ऊपर गोमुख में गए थे, गए थे वहाँ ऊपर तपोवन भी जाना था।
गए थे आप?
तो ये करते करते हम वहाँ पे नब्बे से करीब साधुओं से मिले, यानी रोज हम आ, किसी न किसी साधुओं को मिलने के दस पंद्रह दस पंद्रह साधुओं से मिलते गए। तो उनका वो देखा हमने कि इतनी ठंड में वो एकदम खुले रहते हैं, उनको कोई स्वेटर नहीं है, कोई आ, सो, सोने का है सिर्फ।
अच्छा।
और हाँ उनके यहाँ यज्ञ चालू है, उनका धुनी चालू है उनकी, बस उसकी जो गर्माहट है उसमें जो भी खाने को मिल जाए उनके जो भक्त उनको देते होंगे, और उल्टा वो हमें खिलाते थे।
हाँ धुनी धुनी। जी। अच्छा।
वहाँ पे जाने के बाद हमको चाय देते थे, हमको थकावट हुई है तो उल्टा वो हमारी सेवा करते थे, तो हमें वो अच्छा नहीं लगता था।
हमारी
लेकिन मैं तो बोलूँगा कि इन सारी महात्माओं की दुआओं से हमारा भारत देश चलता है। ये हिमालय में जो हमारे सारे महात्मा है, ये ध्यान कर रहे कई सालों से करे।
बिल्कुल।
मैं तो ऐसे महात्माओं से मिला कि उनकी उम्र शायद सौ से कई ज़्यादा है, हो गई होगी, और इतने बड़े बड़े महात्मा है और उस, उनको तो पूछ नहीं सकते भाई आपकी उम्र क्या है, उनको ये भी नहीं पूछ सकते कि आप कहाँ से आए, क्योंकि ऋषि का मूल नहीं पूछा जा सकता और वो कहाँ से आए ये पूछा नहीं जा सकता, वो कितनी उम्र के ये पूछा नहीं जा सकता।
जी, जी, जी। हाँ। जी, जी, जी। जी।
सिर्फ उनको नमस्कार करे, उनका आशीर्वाद ले, उनकी मेहर नज़र हम पे गिरे और हमारी साधना यशस्वी हो जाए, यही है।
महाराज जी जैसे आप बता रहे हैं आपने ऋषि मुनि से मिले थे, गंगोत्री में आपने कैसे इनको न- मतलब ढूंढा, ये बहुत बड़ी बात है।
हम्म। नहीं, एक, एक को मिलने गए कि बराबर दूसरे का पता चल जाता है।
अच्छा।
थोड़ा सा आपको वहाँ पे बहुत नम्रता से साधना में है तो भाई अहंकार छोड़ के ही जाना और नम्रता से आप बोलेंगे तो वो वही बताते हैं कि आ, उधर है अपने दूसरे है गुरु है, महाराज जी है उधर, यहाँ महाराज जी बोलने की प्रथा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। खाना पड़ेगा। हाँ। जी, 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 जी।
हमने ये कपड़े पहन लिए इसलिए हम कोई महाराज, हम गुरु कोई ऐसे नहीं हो गए, हम एक साधक है, लेकिन पैदल यात्रा पे निकले हैं, ऐसा चार घर मांग कर खाना है और आगे बढ़ते रहना है, ऐसा।
हाँ। हाँ। जी। अच्छा, आपने देखा कि वो गुरु मतलब आपको कुछ अलग एनर्जी का हुआ कि उनका
हाँ हाँ हाँ, उनके अभी मैं जो तेईस चौबीस साल से मेडिटेशन करता हूँ तो वाइब्रेशन की आ, पहचान हो गई है, हाँ, एहसास हो गई है।
एहसास हो जा जाता है।
और वो जो बात होती है उन उनकी तरफ से अपने तरफ आने की, तो वो सारी बात मैं पहचान सकता हूँ।
हाँ।
और मुझे हर एक महात्मा दिव्य पता चला, हर एक महात्मा मैं जिसको मिलने जाऊँ तो मेरा हृदय भर आता था।
अच्छा।
मुझे लगता था कि मैं इनको क्या क्या दे दूँ, इनको कौन सी कौन सी चीज़ें, इनको अच्छा बैठना चाहिए, इनको बड़े बड़े इसमें बैठ, लेकिन वो बेचारे सिंपल से कपड़े पे सोते हैं।
अच्छा महाराज महाराज जी मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आपने कभी गुरु से उनसे पूछा कि जो देश और दुनिया में इसमें गुरु फैले हुए हैं, जो टीवीओ पे आ रहे हैं, तो मतलब वो सही है कि नहीं?
हम्म हम्म हम्म।
आपने कुछ ऐसा या आपका अनुभव है इस बारे में कुछ?
नहीं, मैं तो ये बोलूँगा कि उनके बारे में वो कुछ ज़्यादा नहीं बोले, लेकिन सपोर्ट करते हैं वो, क्योंकि सनातन धर्म जो है उसको सपोर्ट करते हैं कि भाई चलो वो वो दुनिया में रह के सेवा कर रहा है, हम नहीं कर सकते तो हम उसको एनर्जी दे, तो भाई वो अच्छा काम कर रहे हैं उसको सपोर्ट करते हैं, बुरा काम कर रहे तो उन, उनके कड़ी नज़र में भी वो आ जाते हैं।
हाँ। जी। हाँ हाँ। जी।
जो कोई बुरा दूसरों को लूटने का काम करते हैं हमारे इधर ऐसे बहुत साधु लोग हैं जो दूसरों को, इसीलिए तो नाम बदनाम हुआ है अच्छे गुरुओं का।
हाँ हाँ। ना, बिल्कुल बिल्कुल।
अरे मैं आपको एक बात बताता हूँ, जब हम छोटे थे तो हमें ध्यान के लिए बिठाते थे तो हमें उत्तराखंड की तरफ, उत्तर दिशा की तरफ ऐसा हमारा मुंह करके बिठाते थे।
जी। जी।
क्यों मुंह करके? क्योंकि हमारे एनर्जी का सारा स्रोत ये हिमालय है और हिमालय की तरफ, उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके हमें ध्यान करना पड़ता था।
हिमालय है, ध्यान करना।
तो ये क्यों? तो ये एनर्जी खींचने की, उसको आसान पड़ जाए, धीरे धीरे वो साधना में ताकतवर हो जाए, फिर कोई भी दिशा में मुंह करे तो भी चलेगा।
खींचने के लिए। हम
लेकिन
हम ये समझ सकते हैं कि ये यहाँ जो तपस्वी जो पूजा पाठ और योग तपस्या कर रहे हैं, ये ऊपर वाले से एनर्जी खींच रहे हैं और हम इनसे एनर्जी लेते हैं, ये समझ सकते हैं हम एक साधारण भाषा में।
हाँ हाँ, करेक्ट करेक्ट, ऐसा ही ऐसा ही एकदम। और ये जो गंगा यमुना, ये जो छोटी छोटी नदियां बह रही है, इसमें ये लोग स्नान कर रहे हैं।
जी।
ये तो पेड़ पौधों से तो ये आयुर्वेदिक तो पानी है, और ये नहाते हैं उसमें तो वो और ताकतवर पानी हो गया है।
लाल आध्यात्मिक आध्यात्मिक दवाई।
ये आप देखिए, हरिद्वार से नीचे पानी अलग लगता है गंगा का, गंगा माँ का पानी अलग लगता है, लेकिन हरिद्वार तक इतना बढ़िया, इतना मीठा पानी आपको किसी बिस्लेरी बॉटल में भी नहीं।
जी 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 जी।
और लोग आते हैं इधर बिस्लरी बॉटल खरीद खरीद कर पानी पीते हैं।
हाँ। पानी पीते हैं, बस वही तो, जिसमें औषधियाँ मिक्स है सारे।
सच्चा तो वो पहाड़ का पानी पीना। हाँ हाँ।
ये जरूरत नहीं पड़ती यहाँ ना।
जी जी जी।
और मैं मैं आपको बताता हूँ, हाँ, पैरों को जख्म हुई है, सब हुई है, इतने दिन मैं चल रहा हूँ लेकिन मैं बीमार नहीं गिरा हूँ।
हाँ।
ठंड है, हमारे यहाँ का एटमॉस्फेयर और यहाँ का एटमॉस्फेयर में फर्क है, लेकिन मैंने उनका जो है उसको स्वीकार कर लिया।
फर्क है, स्वीकार कर लिया।
आ, उसमें रहना है मुझे, उनके साथ मुझे प्यार जताना है, प्यार से रहना है, दोस्ती करनी है, और मेरी जो आध्यात्मिक बात है वो उनको थोड़ी सी देनी है, जो मेरे गुरु ने दी है मेरे पास में, तो वो उनको देनी है, और उनको थोड़ी ताकत मिले ऐसी बात करनी।
हाँ। जी। जी जी। जी।
वो तो खुद ही महान लोग हैं, क्योंकि उनका जन्म हिमालय में हुआ है।
मान है। जी। तो महाराज जी आपने उनसे जब मिले, इतने मेरे को बहुत जिज्ञासा हुई, आपने ये बात बताई ना, मुझे और जिज्ञासा बढ़ी है।
हम्म।
मैं चारधाम यात्रा पे आप इस निकला ही इसलिए हूँ संतों के लिए, पर हो सकता है मेरा नसीब नहीं था, मेरे साथ फैमिली भी थी, मुझे जल्दी भी निकलना पड़ा।
नहीं, आपको इसके बारे में अकेला ही आना था।
हाँ, पर हाँ, पर आपने से मुझे कुछ हो सकता है कि जो आपने इकट्ठा किया उसमें दस परसेंट भी मुझे मेरे दर्शकों को बातें पता पड़ पाए, क्योंकि हमारे संतों की बहुत वीडियोस इसमें चलती हैं।
हाँ हाँ
तो मैं ये चाह रहा हूँ, जैसे आपने देखा संत वहाँ रह रहे हैं, कर रहे हैं, तो मतलब जो क्षेत्र है, जैसे यमुनोत्री का जानकी चट्टी क्षेत्र है, उस आपने यमुनोत्री बताया, तो यमुनोत्री में जानकी चट्टी के आसपास आपको संत मिले?
हाँ, नहीं नहीं, वहाँ वहाँ मैं ज़्यादा, क्योंकि इतनी भीड़ थी जानकी चट्टी में कि वहाँ पे मैं स्नान किया वो गर्म पानी कुंड में।
हाँ, कुंड में।
फिर एक्चुअली वो गर्म पानी का कुंड कोई यमुनोत्री माँ का कुंड नहीं है, सिर्फ वो अपने बीमारियों के लिए वो स्नान करने की जगह है, जो नीचे से गर्म पानी आता है।
जी। हाँ जी जी।
लेकिन सच्चा स्नान यमुनोत्री माता में, यमुना नदी में करना जरूरी होता है, वो बाद में किया और माता का दर्शन किया और वहाँ से निकले।
जी। जी।
और जाते जाते जो पहाड़ियाँ है आजू बाजू में, जो रेंज है उसकी पूरी,
मतलब जब आप जो यात्रा का मार्ग है उसमें बता रहे हैं,
हाँ, मार्ग में या चढ़ते समय भी ऐसा मार्ग है कि अंदर आपको जाने के लिए दो तीन जगह पे, हाँ, वो पगडंडी, लेकिन वो आपको देखनी पड़ेगी, ढूंढनी पड़ेगी, वो कहाँ से गुजर जाते हैं, ऐसे पैर के निशान दिख जाते हैं अंदर, वो ज्यादा आते जाते नहीं है नीचे, तो आपको ढूंढना होता है वो, क्योंकि वो जो जगह है वो सिर्फ वो जो आदमी उसको ही समझ में आती कि इधर कोई ना कोई रहता है।
कोई दिखेंगे, पगडंडी दिखेंगी जाने की, हाँ ढूंढनी पड़ेगी। हाँ। अच्छा। मतलब कहने का मतलब भूखे को एक रोटी का पता होता है कहाँ मिलेगी, तो इसके आपने उसी प्यास से गए थे कि किसी संत ऋषि, तो आपने उस चीज़ में खोज करी कि यहाँ से रास्ता जा रहा, कई जगह बार ऐसा भी होगा उधर नहीं मिले होंगे, फिर दूसरे की तरफ गए होंगे आप।
हाँ। हाँ, मुझे संतों से मिलना है। हाँ। अभी आ, कोई अभी एक संत को मिले तो दूसरे संत के बारे में बताता है।
हाँ, फिर वो एक के बाद दूसरे से पता पड़ गया।
हाँ बताता है। फिर वो पास पास में ही रहते हैं, थोड़े से अंतर पे, एक दूसरे को मदद भी करते हैं कि
हाँ, तो आप, आपको देख के अचंभित भी हो गए होंगे अचानक कि आप कैसे आए या कैसे
नहीं, उनको बहुत जगह तो ऐसा था कि आ, उनको मालूम था।
कि आएगा कोई।
हाँ नहीं मैं वहाँ आने वाला हूँ करके, ऐसे मुझे देखो मेरे रोंगटे खड़े हो गए मेरे इसके। तो मैं बोलना कि मैं तो ऐसे आया हूँ, उनको कैसे पता चलेगा।
हाँ।
लेकिन वो बोलते कि हमें मालूम था आप आने वाले हैं, आपकी राह देख रहे थे, कोई राह देख रहे थे, कोई ये नहीं बोले कोई।
हाँ।
लेकिन मुझे एक आश्चर्य हुआ कि हर संत ने मुझे कुछ न कुछ प्रसाद के रूप में खाने को दिया उनकी तरफ से, हालांकि उनके पास कुछ नहीं है, कुछ एक डिब्बा भी नहीं है।
हाँ, और कहाँ से आ गया? मतलब ऐसी चीज प्रसाद में दी कि जो उम्मीद नहीं थी इनके पास होगा।
हाँ थोड़ा सा, हाँ वहाँ पे कुछ कॉफी का, चाय का सामान होगा बस, इसके ऊपर कोई कुछ नहीं होगा।
हाँ। अच्छा, वो खाते क्या है, खाना या जड़ पेड़ पौधों का भी?
नहीं, मैंने तो ये पूछ नहीं सकता था, मैं तो बहुत छोटा था उनके, मैं तो उनको गुरु मानकर ही चलता था।
हाँ।
तो
आप मतलब उधर कितना कितना समय रुके एक एक?
हर ज़्यादा तो नहीं रुक सकते, उनके असुविधा हो जाए, उनकी साधना में हमारे वजह से खंड ना हो जाए, तो शायद आधा घंटा, एक घंटा, डेढ़ घंटा ऐसे रुके।
हाँ।
उनका फोटो भी नहीं निकालना था उन्होंने पहले ही, ये मुझे पहले ही इंस्ट्रक्शन थे कि किसी अच्छा नहीं लगेगा, कोई बोल देगा आ, खराब से।
हाँ। हाँ। अच्छा।
एक जो किसी ने बताया कि आप निकाल सकते हैं फोटो, तो एक दो का निकाला है मैंने। आ, वो थोड़े प्यारे करुणामय संत होंगे।
हाँ। तो आपको फिर पूरा दिल लग गया होगा यमुनोत्री में?
अरे मुझे तो, मैं सच बोलता हूँ, अभी तो केदारनाथ बाबा और बद्रीनाथ बीच में तुंगनाथ बाबा भी पड़ते हैं, तो मुझे मुझे ऐसा लगता था कि हर एक संत के पास में मैं एक एक दो दो दिन रहूँ और फिर ये यात्रा कंप्लीट करूँ, यानी पूरा साल भी लग जाए तो भी चलेगा ऐसा।
हाँ। हाँ।
लेकिन ये नौकरी पेशा करने वाले लोग हैं, जॉब भी करनी है, फैमिली भी देखना है, ये सारी बातें हैं।
हाँ, जाके अपनी जॉब जी, जी।
तो आ, मैं तो अचंभित इस बात से रहा। अभी भी रा, रास्ते में कोई ना कोई ऐसा संत, और क्या आपको लगता है ये पीडब्ल्यूडी खाते के एक इंसान है, ये भी मेरे लिए संत है, ये इंसान है।
हाँ। हाँ, बिल्कुल। मेरे को अभी वो बात नहीं आ रही जब आ, क्या एक देखिए जिसमें जैसी मूर्त देखेंगे अब वैसे ही आप पाएंगे।
हाँ, क्योंकि उनको आने जाने वाले के प्रति प्रेम हो, वो भी संत ही है।
जी। जी, जी।
दूसरे में इंसान देखे, भगवान देखे, उसकी मदद के लिए तैयार हो जाए।
हाँ। जी, जी। मुझे एक चीज़ याद आ रही है, हमारे में गरुड़ पुराण होता है, जब कोई गुजर जाता है उसके पड़ा रहता है, तो उसमें जब कहते हैं काल, जब खी काल के जो दूत आते हैं खींचने के लिए, तो वो जब वैतरणी नदी में से ले जाते हैं तो वो पूछ, वो कहता है मुझे मत ले जाओ।
हाँ, पढ़ते हैं जरूर। हम्म। हम्म।
तो वो उससे यही प्रश्न करते हैं, कभी तूने किसी संत के दर्शन किए तुझे कैसे छोड़ दें, तूने कभी किसी मंदिर में दान पुण्य किसी का करा है भला, या किसी संत के दर्शन किए तो हमें उनका बता, तो हम उस पर उस चीज को सोच पे तुझे दया करें।
हम्म।
तो
मुझे बहुत खुशी हो रही है, मेरे से भी ज्यादा ज्ञान
नहीं नहीं, एक बात की है तो एक चीज होता है, तो ये पुण्य मेरे को बहुत खुशी हो रही है।
इंटरव्यू वाले के पास।
मैं तो जब कैमरा बंद करूंगा आपके चरणों को ऐसे चरण जगह छू के आए हैं।
नहीं नहीं नहीं, नहीं, मैं कोई, मैं गुरु ही नहीं हूँ, कोई नहीं।
नहीं, आप गुरु नहीं हो, पर आपके चरण ऐसी जगह जगह घूम के आए हैं कि
मेरे आप बार बार जब आप, आप आगरा के हैं तो आप बार बार हिमालय की तरफ देखना, दिन में दो तीन बार झुकना, गौ माता दिखे तो उसको कुछ खिला देना, गौ माता का दूध महंगा भी हो तो वहां से लेना, लेकर आना, बच्चों को पिलाना।
हाँ। हाँ। जी। बिल्कुल नहीं। जी। जी।
ये गौ माता, अपनी देसी गौ माता बोल रहा हूँ मैं, जर्सी गौ माता की बात नहीं कर रहा हूँ।
जी बिल्कुल। हाँ जी।
तो देसी गौ माता का महंगा भी मिले आपको दो पाँच रुपए दस रुपए, वो चारे के लिए दे देना।
जी जी जी। जी जी जी।
उसकी सेवा तो घर पे आप गाय नहीं रख सकते, तो दूसरा रख रहा है तो उसको बोलना कि तू इससे चारा खिला, मैं ज्यादा पैसे दूंगा तुमको, चलेगा, वो भी, वो भी अच्छे से खिलाएगा।
जी जी। जी जी जी। जी जी। बिल्कुल। ये पुण्य है, पुण्य है।
बहुत ये महान कार्य है।
आप
अपनी जो गौ माता को हम बढ़ावा देंगे तो हमारा देश फिर से सोने की चिड़िया बन जाएगा।
बिल्कुल।
मैं गौ माता का प्रचार तो करता ही हूँ और देसी गौ माता के लिए काम भी करता हूँ और छोटा बहुत काम करता हूँ।
जी।
मैं कोई बड़ा इंसान नहीं हूँ, मैं बड़ा कोई आदमी नहीं हूँ, सामान्य इंसान हूँ और उसी मार्ग पे चलता हूँ।
जी। जी।
ये आपके माध्यम से उसका भी प्रचार हो जाए, गौ माता के बारे में भी।
जी नहीं, बिल्कुल गौ माता का तो होना चाहिए। आप किसी भगवान की पूजा नहीं कर पा रहे, तैतीस करोड़ देवी देवता, तैतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है गौ माता में।
हाँ।
आपने एक गौ माता का पालन कर दिया तो आप समझिए तैतीस करोड़ कोटि, तैतीस कोटि गौ मा भगवानों का, देवताओं का आपने कर लिया पूजन, और क्या चाहिए।
चाहिए ऐसा। और मैं जहाँ जहाँ भी रुका, जिनके जिनके मंदिरों में रुका, पास में जो भी फैमिलीज मुझे खाना लेके आ रहे थे, उनके पास में मैंने गायों के बारे में बताया, उनको खाद कैसे करना चाहिए ये भी बात बताई मैंने कि भाई एक गाय तीस एकड़ को संभाल सकती है, आप अच्छे से खाद बनाएंगे तो बैक्टीरिया उसकी जो तैयार होगी तो उपजाऊ जमीन होगी और आप ज़्यादा फसल ले सकते हैं।
जी। जी जी। जी। अच्छा।
अभी ये काम तो ऋषि मुनियों का ही है। आपको हरिद्वार में ऐसे बहुत सारे ऋषि मुनि मिलेंगे, ऋषिकेश में मिलेंगे, देहरादून में मिलेंगे, नरेंद्र नगर में मिलेंगे, चंबा में मिलेंगे, कुछ ऐसे जो गाय संभालते हैं।
जी जी। जी जी।
चार सौ, चार सौ, पाँच सौ, पाँच सौ गाय है और उसके ऊपर एक तो, एक तो महाराज ऐसे है जिन्होंने गाय के इसके ऊपर या इथेन गैस तैयार की है।
गाय संभालते हैं।
मोदी जी उनके यहाँ पे विजिट करके गए हैं, हरिद्वार में है, हरिद्वार से कुछ चालीस किलोमीटर उस साइड में नारायण, नारायण गांव, नारायणपुर का ऐसा कुछ गांव है, नारंगपुर गांव, नारंग, नारंगपुर, तो उधर है।
हरिद्वार। जी जी। नारायण। हाँ।
तो आ, मैं तो उनको नमन करता हूँ भाई, वो तो एक आदर्श है, वो सच्चे ऋषि है कि भाई वो गाय के बारे में लोगों को पढ़ा रहे और वहाँ आके आप फ्री में रह सकते हैं, उनके यहाँ खाना पीना फ्री में मिलेगा, आपको बोलेंगे भी नहीं कि ये झाड़ू उठाओ ये साफ करो, नहीं, लेकिन आपको शर्म आएगी कि हमने ये काम करना चाहिए, गौ माता की सेवा करनी चाहिए, उसको मालिश करनी चाहिए, दूध जिसको दोना आता है वो उसको मदद करे, जो भी आप हमसे बन पड़े वो काम करना संत के पास में।
जी। जी जी। जी। हाँ। बिल्कुल। वो उसको करो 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 संत के
अरे वो तो खुद पैर दबाने के लिए कभी नहीं बोलते, हमें मिल जाए हाथ लगाने के लिए तो यही काफी होता है।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
मैं ऐसा भी बहुत संतों से मिला, लेकिन बेचारे बोलते हैं कि तुम हमारे पास पहुंचे यही बहुत बड़ी बात है।
हाँ बहुत बड़ी बात।
उतना हृदय उनका विशाल होता है ना, वो देख के मैं मैं सचमुच में हिमालय को मेरे मन में जितनी ऊंचाई थी उससे दस गुना हिमालय मेरे लिए ऊंचा हो गया अभी, दस गुना ऊंचा हो गया।
हम्म। ऊंचा हो गया। दोस्तों आपने देखा, आपको खुशी हुई होगी मुझे, क्योंकि आप हमारे चैनल पे दर्शक हैं, इस चीज़ को देखना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आपको मैंने महाराज जी से मिलाया, जिन्होंने संतों का जो सार इकट्ठा किया था उसमें थोड़ा सा हम लोगों को शेयर किया। तो हम कोशिश करेंगे आप गुरु जी से, महाराज जी से कुछ पता पड़ा है तो ऐसे ही मैं किसी संत से मिलूं और वीडियोग्राफी तो नहीं, उससे मिलके आपसे बात, उसकी उनकी बातों को और उनके ज्ञान को थोड़ा आप तक पहुंचाऊं तो बहुत अच्छा होगा। अभी मैंने बताया आपको, मैं चौरंगी नाथ से जो गुरु थे, सिद्धपीठ थे, उनकी स्थान पे मंदिर पे हूँ और इस जगह का नाम भी चौरंगी नाथ है, चौरंगी खाद गांव है, खाल, चौरंगी, चौरंगी खाल, गुरु चौरंगी नाथ जी के नाम से ही है।
नौ नौ नवनाथ हो खाल खाल
तो आप, हाँ, नौ नाथ, पहले गुरु गोरक्षनाथ जी थे, तो ये है नौ नाथों में से एक नाथ है।
नवनाथों के वो,
तो यहाँ दर्शन करा, मैं महाराज जी से मिला और आपको मिलवाया। अब यहाँ से चलते हैं अपनी आ, और यात्रा को कंटिन्यू करते हैं। और गुरु जी कुछ कहना चाह रहे हैं, महाराज जी एक बार पूछ लेते हैं।
हाँ। हाँ, ये की बात है, जब भी आप पैदल चलेंगे तो ये एटमॉस्फेयर थोड़ा सा नया रहेगा, तो इसमें थोड़ा वैसलीन वगैरह ये सारी जो चीज़ें हैं आप में थोड़ा हैंड ग्लोव्स वगैरह ये थोड़ा साथ में रखिए, क्योंकि मेरी जो त्वचा है ये पाँच छः बार बदल गई है, निकल गई है ये।
हाँ। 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 बिल्कुल, वो सर्दी गरम सर्द इतनी जगह।
हाँ, जो हम निचले वाले मैदानों के इलाकों में रहते हैं तो यहाँ के इलाके में ये, हाँ, ये ये सारा वोट ये सब नहीं, क्योंकि मालूम ही नहीं था, ज़्यादा जानकारी नहीं थी, लेकिन धीरे धीरे वो आदत भी हो जाती है।
हाँ। जी जी।
और ये साथ में रखिए आप, स्वेटर साथ में रखिए, एक स्लीपिंग बैग साथ में रखिए, पैदल चलेंगे तो, पैदल चलेंगे तो।
जी जी। जी।
और ये वीडियो देखकर आपको उत्तराखंड में चारधाम यात्रा करने में, पैदल चलने में आपको इच्छा हुई तो मैं मेरा भाग्य समझूंगा, क्योंकि पैदल निकलेंगे और इन सारे आदमियों को, ऋषियों को, मुनियों को मिलेंगे और आपको दर्शन घटते जाएंगे, वैसे वैसे आपकी ताकत भी बढ़ती जाएगी और आप साधना के पथ पर चल पड़ेंगे।
बढ़ेगी। जी जी।
और सब साधना, हर एक को तो पहुंचना ही है एक दिन शिव के दरबार में, वहाँ शिवमय हो ही जाना है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
लेकिन कोई इस जन्म में हो जाता है, कोई अगले जन्म में हो जाता है, जैसे जैसे उसके कर्म है उस तरीके से हो जाता है।
जी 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 जी।
लेकिन जितना जल्दी हो सके कर्म कट जाए और वो पहुंच जाए।
कट जाए।
आपका मार्ग ये है, मेरा मार्ग ये है, तो ऐसे कटे और सब वहाँ पहुंच जाए, यही मैं आ, तमन्ना करता हूँ, इच्छा रखता हूँ, अपेक्षा रखता हूँ भगवान से, शिव से और बद्री विशाल से और मेरे दो शब्द कहते मुझे बहुत अच्छा लगा।
बिल्कुल। शिव जी बिल्कुल। ठीक है गुरुजी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें समय दिया महाराज जी, और हमें कुछ ज्ञान की बातें मिली। तो आज आपसे हम विदाई लेते हैं यहाँ से और अपने आगे यात्रा को आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, चलिए।